नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल डी मैग्नम में और मैं हूं आपके साथ सौमिता बिष्ट। क्या इस साल का best actress ka नेशनल अवार्ड पहले से ही फिक्स था? क्या kangana ranaut को बीजेपी के सपोर्ट में बोलने के लिए अवार्ड दिया जा रहा है? वैसे ही रिएक्शंस आज सोशल मीडिया पे देखने को मिले। kangana ranaut के पास चार नेशनल फिल्म्स अवार्ड हैं, वो भी दो फिल्मों के लिए। आपको बता दें कि चार दिन पहले नेशनल अवार्ड अनाउंस्ड हुए हैं। दो हज़ार उन्नीस की फिल्म के लिए ये अवार्ड अनाउंस्ड हुए हैं, क्योंकि दो हज़ार बीस तो पूरा लॉकडाउन में बीता, इसीलिए दो हज़ार इक्कीस लगते ही दो हज़ार उन्नीस की बेस्ट फिल्मों के लिए ये अवार्ड अनाउंस किए गए, जिसमें कंगना की फिल्म manikarnika और पंगा दोनों ही फिल्म को उनके बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला। kangana ranaut के पास चार national awards हैं, वो भी film Queen, Tanu weds Manu, Fashion और manikarnika के लिए। जैसे ही कंगना का नाम बेस्ट एक्टर्स के लिए अनाउंस्ड हुआ, वैसे ही लोगों की दोहरी प्रतिक्रिया नजर आई। जहां कुछ लोगों ने कंगना को बधाई दी, वहीं कुछ लोगों ने ये भी कहा कि ये जो अवार्ड है वो बीजेपी सिर्फ कंगना को इसीलिए दे रही है क्योंकि कंगना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को काफी सपोर्ट करती हैं और हमेशा गवर्नमेंट के सपोर्ट में बात करती हैं। तो अब आप आइडिया लगा सकते हैं कि जो रूलिंग पार्टी है वो है बीजेपी, यानी कि बीजेपी ने कंगना को अपने सपोर्ट करने के लिए ये अवार्ड तोहफे में दिया है।
लो लो लो, सुना क्या? ये भी मेरी गलती है।
अगर हम कंगना के अवार्ड को the legendary actor Dilip Kumar के अवार्ड से कंपेयर करें तो कंगना को dilip kumar से ज़्यादा national awards मिले हैं। dilip kumar जी को तीन national awards मिले हैं और कंगना को चार national awards मिले हैं। कंगना के साथ जिन एक्टर्स को बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला है वो है मनोज बाजपेयी और धनुष, जो कि डिजर्विंग है। दो हज़ार उन्नीस में काफ़ी बेहतरीन फिल्में आई थी, जैसे कि Uri, Kesari, article fifteen, article three seventy five, Gully boy, Saand की आंख, chhichhore. ये वो फिल्में हैं जिनको काफ़ी तारीफें मिली, लेकिन इन सब फिल्मों को साइड करके कंगना की बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जब इस नेशनल अवार्ड की लिस्ट अनाउंस्ड हुई, उसके एक दिन बाद कंगना की मोस्ट अवेटेड मूवी थलावली का ट्रेलर रिलीज हुआ। आपको क्या लगता है, क्या ये एक इत्तेफाक है या फिर कंगना को पहले से ही पता था कि उन्हें best actress national award मिलेगा, इसीलिए उन्होंने एक दिन बाद अपनी मूवी का ट्रेलर रिलीज किया ताकि उनकी अपकमिंग फिल्म को पब्लिसिटी मिले, ताकि लोग उनकी फिल्म की चर्चा कर सकें। कंगना हमेशा अपने बेबाक अंदाज से ट्वीट करती रहती हैं, जिसकी वजह से बॉलीवुड इंडस्ट्री उनको बॉयकॉट करती है। इनफैक्ट महाराष्ट्र सरकार से भी कंगना के कुछ अच्छे खास रिश्ते नहीं हैं। महाराष्ट्र सरकार की भी छवि बिगड़ी हुई है, बड़े बड़े नाम एंटीलिया केस में आ रहे हैं।
क्या आपको पता है कि नेशनल अवार्ड कैसे मिलते हैं? अगर नहीं तो हम आपको बताएंगे कि नेशनल अवार्ड कैसे मिलते हैं, इसका क्राइटेरिया क्या होता है। गवर्नमेंट एक पैनल बनाती है। ये पैनल नॉर्थ, साउथ और सेंट्रल पैनल में डिवाइड होता है। इसमें फिल्म इंडस्ट्री के कई जाने माने लोग होते हैं। हर तरीके की, हर लैंग्वेज की फिल्म देखने के बाद ये डिसाइड करते हैं कि किसको नेशनल अवार्ड मिलेगा। क्या आपको लगता है कि नेशनल अवार्ड परफॉर्मेंस के बेस में मिलते हैं? अगर हम बात करें कंगना की मूवी फैशन की, जिसके लिए उन्हें नेशनल अवार्ड मिला था, तो उसमें वो अपने हाथ में वाइन का ग्लास लेकर कैटवॉक करती नजर आई। तो इस परफॉर्मेंस के बेस में अवार्ड दे देना चाहिए। शायद यही रीज़न है कंगना के नेशनल अवार्ड जीतने का। कंगना जब रजत शर्मा के शो आपकी अदालत में गई थी, तब उन्होंने वहां कहा था कि अवार्ड शो एक नंबर के फ्रॉड होते हैं, आप लोग भी मत देखा करें, ये सब इनका ग्रुपिज्म होता है। और ऐसे ही मनोज बाजपेयी का भी कहना है कि उन्हें कोई अवार्ड नहीं चाहिए, ये जो अवार्ड्स होते हैं ये टैलेंट और क्वालिटी के लिए नहीं मिलते हैं। एक इंटरव्यू के टाइम पे rishi kapoor ने ये एक्सेप्ट किया था कि फिल्म बॉबी के लिए जो उन्हें नाइनटीन सेवेंटी फोर में फिल्म फेयर अवार्ड मिला था, वो उन्होंने थर्टी थाउजेंड देकर खरीदा था, वो भी उस टाइम पे जो अमाउंट काफ़ी ज़्यादा माना जाता था। kangana ranaut को अवार्ड मिलने से काफ़ी लोगों की जली हुई है और यही वजह है कि लोगों ने उनकी ट्रोलिंग शुरू कर दी है। साक्षी जोशी, जो कि बी बी सी की पत्रकार हैं, उन्होंने सरकाज़म में ट्वीट किया। उन्होंने कंगना को एक तरीके से कहा कि मैडम नेशनल अवार्ड डिजर्व करती हैं और नीचे kangana ranaut का एक वीडियो लगा हुआ था जिसमें वो मैकेनिकल हॉर्स पे राइड करती हैं, इसीलिए वो अनडिजर्विंग है इस अवार्ड के लिए। आपको बता दें, फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने क्रिश थ्री देखी होगी तो उसमें ऋतिक रोशन आसमान में होते हैं। वो बस हमें एक रियलिस्टिक टच देने के लिए ऐसा दिखाया जाता है कि हमें लगे ये सीन सच में रियल है, लेकिन असलियत में केबल की मदद से वो स्टंट किया जाता है। और अगर हम बात करें गेम ऑफ थ्रोन की, तो इसके अनुसार गेम ऑफ थ्रोन में रियल ड्रैगन का यूज़ किया होगा और अगर एक एक्टर ऐसा करने लगे तो कोई एक्टर बचेगा ही नहीं। एक नेशनल अवार्ड मिलने के बाद लोगों का रवैया आपके लिए कितना बदल जाता है। जो लोग बॉलीवुड इंडस्ट्री में कंगना को बॉयकॉट करते थे, उनके बारे में बात करना पसंद नहीं करते थे, उनके बारे में न्यूज़ नहीं पब्लिश करते थे, उनकी फिल्म को प्रमोट नहीं करते थे, आज नेशनल अवार्ड अनाउंस होने के बाद उनको मजबूरन कंगना का नाम लेना ही पड़ेगा और कंगना पर न्यूज़ बनानी ही पड़ेगी। क्या आपको भी इस बार ऐसा लगता है कि kangana ranaut को नेशनल अवार्ड मिला है वो सिर्फ और सिर्फ इसीलिए दिया गया है क्योंकि वो मोदी को सपोर्ट करती हैं, उनके फेवर में बोलती हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को सपोर्ट करती हैं, क्योंकि किसान आंदोलन में उन्होंने गवर्नमेंट को सपोर्ट किया और किसानों को खालिस्तानी बोला? क्या इसीलिए कंगना ने अपनी अपकमिंग मूवी थलावली की release date national award announced होने के एक दिन बाद रखी। बॉलीवुड इंडस्ट्री में खुद की पहचान बनाना, वो भी बिना गॉडफादर के, बहुत मुश्किल होता है और कंगना ने अपने हार्डवर्क से, अपनी मेहनत से अपनी खुद की जगह बनाई है और शायद यही वजह है कि लोग उनसे जलते हैं। कंगना रनावत की पहचान उनके काम से है, उनके पास खुद के ओपिनियंस हैं और अगर बात करें उनकी एक्टिंग स्किल्स की तो बॉलीवुड में उनसे ज़्यादा बोल्ड और बेहतरीन एक्टिंग कोई नहीं करता। और लोगों का क्या है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ हमारे चैनल डी मैग्नम पर।